सभी को मेरा नमस्कार। तो मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं लहरों के राजहंस नाटक का वीडियो डालूं, परंतु आप सभी जान रहे हैं अभी दीपावली का समय चल रहा है तो थोड़ा काम हो जा रहा है तो मैं बिज़ी हो गई थी। पर फिर भी मैं पूरा कोशिश की टाइम निकालने का और लेट हो गया है थोड़ा, उसके लिए सॉरी। बट आप लोग अच्छे से सुनिए, मैं बिल्कुल शॉर्ट में अपने पूरा डिटेल्स में मैं नहीं जा रही हूँ, शॉर्ट में बता रही हूँ कि इस नाटक में है क्या, क्या मुख्य पॉइंट है। तो आप लोग सुन लीजिएगा तो आप लोग अच्छे से एग्जाम लिख पाइएगा और इससे ऑब्जेक्टिव भी आएगा वो भी हो जाएगा। तो एक बार आप लोग पीडीएफ निकाल के भी गूगल से भी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि क्या होता है एग्ज़ाम में ऑब्जेक्टिव तो पूछता ही है, पर नाटक के बीच से दो चार लाइन उठा के पूछता है और उसके पर उसके प्रसंग को पूछता है कि किस किस नाटक की है या उसके बारे में पूरा विस्तार में लिखने को मिल जाता है। तो वो आप लोग देख लीजिएगा और वैसे पढ़िएगा जब दो चार लाइन आएगा और आप नाटक के बारे में अच्छे से समझ रहे हैं क्या है, तो आप वो लाइन को पढ़ते ही समझ जाइएगा कि इस नाटक से लिया गया है और इस पंक्ति में ये चीज़ बोला जा रहा है, तो आप लोग व्याख्या कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं क्या है इसमें। तो लहरों के राजहंस नाटक किसने लिखे हैं? तो मोहन राकेश जी ने। और इसका प्रकाशन कब हुआ? उन्नीस सौ अड़सठ में। और इसमें कुल कितने अंक हैं? तो तीन अंक हैं। इसके कथावस्तु पे हम लोग गौर करते हैं कि इसमें इस नाटक में है क्या।
जा रहा है यहाँ पे कि लेखन कर्म की दृष्टि से लहरों के राजहंस राकेश जी के कितने नाटक है?
तो चलिए, नाटक का मुख्य पात्र नंद है। ठीक, नाटक का मुख्य पात्र कौन है?
तो द्वितीय नाटक है, ठीक है।
नंद है, जो गौतम बुद्ध का सौतेला भाई है, जो कि गौतम बुद्ध का सौतेला भाई है इस नाटक में।
फिर ऐतिहासिक कथा पर आधारित इस नाटक का नाम पर प्रतीकात्मक है, ठीक।
ठीक है, नाटक का मुख्य पात्र नंद है, जो गौतम बुद्ध का सौतेला भाई था। ठीक, यह नाटक उसी के मन के द्वंद्व के इर्द गिर्द रचा गया है।
ऐतिहासिक कथा पर आधारित, जो ऐतिहासिक होता था ना पहले का, उस आधा, उस पे आधारित इस नाटक का नाम प्रतीकात्मक है, मतलब सही नाम है।
यह नाटक उसी के मन के, किसके मन के? तो नंद के मन के।
फिर है लहरों पर तैरते राजहंस की ही भांति, लहरों पर तैरते राजहंस की ही भांति।
यह नाटक नंद के मन के द्वंद्व, द्वंद्व मतलब जो मन में जो लड़ रहा था अपने मन के अंदर, उसी के इर्द गिर्द रचा गया है। एक तरफ वह बुद्ध से प्रभावित होकर भिक्षु बनना चाहता था। नंद जो है कि अपने सौतेला भाई गौतम बुद्ध से प्रेरित होकर भिक्षु बनना चाहता था। भिक्षु मतलब जो भिक्षा मांगते हैं ना, सब कुछ त्याग के, दुनिया का हर चीज़ रंगा रंग भरी दुनिया को छोड़ के एक सादा ज़िंदगी जीते हैं, भिक्षा मांगते हैं, वैसा वो बनना चाहते थे। अपने भाई गौतम बुद्ध जो थे भिक्षु ही थे, उसको देख के वो प्रभावित होकर वो बनना चाहते थे। तो फिर वही दूसरी तरफ अपनी पत्नी सुंदरी को और भी अनुरक्त थे। और जो नंद थे उनकी, वो शादीशुदा थे, उनकी जो पत्नी थी वो बहुत ही सुंदर थी। अपनी सुंदरता की विलासता में, मतलब अपना सुंदरता में पूरा वो चूर रहती थी और उस, उसको कौन नहीं देखता था, बहुत इसीलिए उसे सुंदरी बोला जाता था नंद की पत्नी को। और बहुत सुंदर थी। उसकी बीबी भी जो थी बहुत ही अलग टाइप की थी, जैसे कि गौतम बुद्ध इतना सादा ज़िंदगी जीने वाला भिक्षु, तो उसकी बीबी सुंदरी उसको आ, मतलब क्या बोलते हैं, उसको ताना देती थी कि कैसा है ये ज़िंदगी जी के क्या फ़ायदा जो ज़िंदगी में रंग ही ना हो, ऐसे उसकी बीबी अपने घमंड घमंड क्या, वो अपना जगह वो भी सही थी और वो गौतम बुद्ध के बारे में ऐसे बोलती थी। पर नंद जो है वो गौतम बुद्ध के तरह भिक्षु भी बनना चाहता था और अपनी सुंदरी बीबी से बहुत प्रेम भी करता था, उसे छोड़ना भी नहीं चाहता था। इसी दोनों द्वंद्व दुविधा में अपने मन के अंदर वो लड़ते रहता था और जूझते रहता था कि मैं क्या करूँ, किधर जाऊँ। ठीक, फिर है जब वह सुंदरी के पास होता है तो आध्यात्मिक होना चाहता है, ले, लेकिन जब वह तथागत के नज़दीक जाता है तो सांसारिक मोह से मुक्त नहीं हो पाता है। क्या बोला जा रहा है कि जब वह सुंदरी के पास होता है, मीन नंद, नंद वह सुंदरी के पास होता है तो आध्यात्मिक होना चाहता है, मीन उसका हो जाना चाहता है, पूरे तरह से अपनी बीबी का हो जाना चाहता है। लेकिन जब वह तथागत के नज़दीक जाता है तो सांसारिक मोह से मुक्त नहीं हो पाता है। लेकिन जब वो अपने मतलब कि गौतम बुद्ध की तरह अपना ज़िंदगी को देखता है, जब वो बाहर दुनिया में निकलता है, सांसारिक मोह को देखता है, तो खुद को मुक्त नहीं कर पाता है कि मैं क्या जी रहा हूँ, ये तो ज़िंदगी कुछ भी नहीं है। उसके मन में दोनों तरफ से सवाल आने लगते हैं। फिर आगे है, नंद तो नंद ना तो सुंदरी को छोड़ सकता है और ना ही बुद्ध के आकर्षण से मुक्त हो पाता है। क्या नंद तो ना अपनी बीबी सुंदरी को छोड़ सकता है और ना ही बुद्ध के आकर्षण से मुक्त हो पाता है। वो यही दोनों चीज़ों में फंसी हुई है। और नाटक में बस इतना ही है, यही चीज़ है, एकदम शॉर्ट में समझ लीजिए। बस जो मैं बता रही हूँ बिल्कुल शॉर्ट में पूरा नाटक को ही बता दे रही हूँ कि क्या है। आप ये भी अपने भाषा में थोड़ा लॉन्ग करके एक एक चीज़ करके लिख लीजिएगा तो बहुत अच्छा आ जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। मोह से मुक्ति नहीं हो पाता है। नंद ना तो सुंदरी को छोड़ सकता है और ना ही बुद्ध के आकर्षण से मुक्त हो पाता है। फिर है, नंद आधुनिक व्यक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। नंद किसी के बने बनाए मार्ग को नहीं अपनाना चाहता। नंद क्या है कि आधुनिक व्यक्ति का प्रतिनिधित्व करता है और मतलब किसी के बनाए बनाए मार्ग को अपनाना नहीं चाहता है। वो अपना तरह से अपना ज़िंदगी को जीना चाहता है, किसी के थ्रू अपना अपना ज़िंदगी नहीं चलाना चाहता है। फिर वह चाहे सुंदरी का आकर्षक देह हो या बुद्ध का निवृत्ति परक बुद्ध बुद्ध दर्शन पर आधारित त्याग, चाहे वो सुंदरी का आकर्ष आकर्षक क्यों ना हो या बुद्ध का निवृत्ति परक बुद्ध दर्शन पर आधारित त्याग, वो मतलब दोनों के बते बताए पर राह पे नहीं चलना चाहता। उस वो चाहता है कि मैं अपने मन से अपना ज़िंदगी जीऊँ कि मैं कैसे जी पाऊँ। फिर है वह स्वतंत्र मार्ग चाहता है, वही बात है, वह अपना स्वतंत्र मार्ग अपना अपना तरह से अपना जीवन व्यतीत करना चाहता है, स्वतंत्र मार्ग चाहता है। फिर है और गौतम बुद्ध और सुंदरी से अलग होकर अपने अस्तित्व को पाना चाहता है। वो तो ना गौतम बुद्ध की ओर जाना चाहता है और ना सुंदरी को, दोनों से अलग होकर अपने अस्तित्व को पाना चाहता है। उसके अंदर क्या उसे पाना चाहता है।
पर वो पा नहीं पाता है वो चीज़। यहाँ इसी दोनों के बीच के द्वंद्व में वो लड़ते रह जाता है और बस, और वो कुछ कर नहीं पाता है। तो एक दिन क्या होता है, ये सब तो नंद के मन का है पूरा, इसमें कथा वस्तु में आ गया। पर परंतु एक दिन होता क्या है कि उसकी जो बीबी सुंदरी होती है वो बहुत अलग टाइप की होती है, वो अपने में मगन रहती है। वो सोचती है कि मैं जो बोलूँगी वो होगा, मेरे सारे पे सारे लोग चलेंगे, ऐसा उसका मन में होता है। तो गौतम बुद्ध हमेशा यहाँ पे नहीं रहता है, जहाँ पे सुंदरी और नंद रहते हैं वो लोग, वो तो बिच्छू है, इधर से उधर जाते रहते हैं, पर वो साल में एक बार आते हैं अपने यहाँ। तो आए हुए हैं गौतम बुद्ध आए हुए हैं, बिच्छू भी उसे भिक्षा मांगना है। तो नंद को भी वो बुलाते हैं, तो नंद भी उसके साथ जाता है भिक्षु मांगने पर। इससे सुंदरी जो है वो नाराज़ होती है, क्योंकि सुंदरी को ये सब बिल्कुल पसंद नहीं होता है। वो पूरा रंग भरी दुनिया जीना चाहती है, ऐसे सादा ज़िंदगी नहीं जीना चाहती है। और नंद गया हुआ रहता है तो उसको टेकला कर देता है गौतम बुद्ध के साथ। वो लोग तो बाल भी मुड़वाए रहते हैं, वो तो हो जाता है। फिर एक दिन क्या होता है, फिर एक दिन होता क्या है कि वो सुंदरी एक अपना आयोजन रखती है अपने घर में, जिसमें मदिरा होता है, खाने पीने का पूरा व्यवस्था, मतलब पूरा रंगमंच का व्यवस्था होता है, पूरा रंगारंग हर तरफ मतलब चकाचौंध होता है, लाइट लगा रहता है। और उसी दिन ठीक गौतम बुद्ध का भी भिक्षु का भिक्षा मांगने का कार्यक्रम रखा जाता है। वो अपने यहाँ अपना मतलब कि जो होता है उन लोगों का कार्यक्रम रखता है कि लोगों को शिक्षा दे, ज्ञान दे, वैसा टॉपिक पे कार्यक्रम रखता है। और उसी दिन जब सुनती है सुंदरी की भिक्षु वो कार्यक्रम रख रहा है, सारे लोग वहाँ एकजुट होने वाले हैं, तो उसी दिन जानबूझकर सुंदरी अपने यहाँ बड़ा सा मतलब अपना इंग्लिश वर्ड में बोलिए तो पार्टी रख लेती है आयोजन की। ये सोचती है कि उसके यहाँ वो सादा में कौन जाएगा, सब तो मेरे यहाँ आएगा, ये सब छोड़ के उसके यहाँ कौन पूछने जाएगा। उसका मन में ये द्वंद्व चलते रहता है सुंदरी का, और रखती है। परंतु सारे लोग गौतम बुद्ध के यहाँ चले जाते हैं और सुंदरी के यहाँ कोई नहीं आते हैं। तो सुंदरी को इस चीज़ से बहुत बुरा लगता है, बहुत गहरा सदमा लगता है, और जहाँ तक कि नंद भी नहीं पहुँच पाता यहाँ। तो फिर जब नंद घर लेट से आता है, नंद लेट से जब घर आता है तो सुंदरी बिल्कुल टूटी हुई रहती है, वो अपना रूम में पड़ी रहती है, बहुत ज़्यादा वो राग गुस्से में होती है। परंतु उसी टाइम उसका नंद और सुंदरी का आपस में बकझक होता है। क्या होता है कि हाँ, जब वो उसके पार्टी में कोई नहीं आता सुंदरी के यहाँ, तो वो नंद का भी इंतज़ार करते करते वो अपने रूम में जाते हुए गुस्से से रोते हुए सो जाती है। फिर सुबह जब आँख खुलती है तो नंद वहाँ पे होता है और नंद से उसका बहस चलता है, वहाँ पे बहस होता है। उसके बाद फिर नंद भी बहुत सारे चीज़ सुंदरी को बोलता है, सुंदरी भी बोलती है। फिर सुंदरी को भी कहीं ना कहीं अपने गलतियों का एहसास होता है, फिर उसे समझ में आता है कि जो गौतम बुद्ध का ज़िंदगी उसका वो अपना ज़िंदगी है, मेरा जो ज़िंदगी है वो मेरा अपना ज़िंदगी है। और इसमें नंद बेचारा पिस रहा है, पर नंद फिर भी खुल के अपने दिल का बात नहीं बोल पाता है। और फिर यहीं पे उसका नाटक ख़त्म हो जाता है। और इस इस नाटक में मेन मुद्दा यही होता है कि जो नंद मुख्य पात्र है वो यही दोनों बीच के दुविधा के और फंसा रह जाता है और ख़ुद का अस्तित्व ही नहीं चुन पाता है कि वो आखिरकार करना क्या चाहता है। वो तो ना अपनी बीवी को छोड़ पाता है, ना गौतम बुद्ध की तरह ज़िंदगी जी पाता है, इसी दोनों के बीच में फंसा रहता है और वो चुन ही नहीं पाता कि मेरी ज़िंदगी में आगे करना क्या है, मेरा अस्तित्व क्या है। बस यही है नाटक में। आशा करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो आप लोग सच्ची सच्ची कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कैसा लगा, क्योंकि आप लोगों के लिए स्पेशल मैं टाइम निकाली हूँ आज, उसके बाद ये वीडियो बना रही हूँ। तो कैसा लगा ज़रूर बताइए। धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट।